Hello dear students, DOE, Mission Mathematics, worksheet आज हम करेंगे बिटा, decimal से related, तो दशमलव एक संख्या है, जिसमें एक पुर्णाक और एक भिनात्मक भाग होता है, जो दशमलव बिंदू द्वारा प्रिथक किये जाते हैं, अलग किये जाते हैं, जैसे 24.36, ये point decimal कहलाता है या दशमलव, और ये भिन का भा होता है, यानि कि कुछ हिस्सा होता है, और ये एक पूरी संक्या होती है, जैसे एक पूरा पीजा, one और ये आधा हिस्सा, तो फ्रैक्शन में हम इसे कैसे लिखते हैं, एक बटा, दो, है ना, तो इसे हम decimal में कैसे लिखेंगे, point five, तो ये पूरा मिलके क्या बन गया, एक ज हाई सेकड़ा होता है, बीच में अगर decimal आता है, तो इसके right hand side पे दशांश, यानि कि one by ten, फिर शांश, यानि कि one by hundred, फिर हजारवा, यानि कि one by thousand, इस तरीके से नंबर चलते हैं, टेबल में, तो ये संक्या दी गई है, हमें 558.234, तो आप इस टेबल में भर देंगे, और यहां हमें नंबर बताना है, क्या बन गया, 107.350, नेक्स देखिए, कमपेरिजन कैसे करते हैं, देशमलब संक्याओं का, डेसिमल नंबर का, तो हमें simply कोई भी इसमें नया रूल नहीं है, बीटा, one by one आप नंबर को चेक करते जाएंगे, पहला नंबर चेक किया, 3 या 4 तो सीधा clear हमें पता चल रहा है, ये नंबर बढ़ा है, अब यहां देखिए, 4, 4, पहले नंबर से नहीं पता चला, फिर दूसरे पे जाएंगे, 3, 3, इससे भी नहीं पता चला, फिर आप तीसरे पे जाएंगे, 4 और यहा 2, तो सीधा ये वाला बढ़ा हो गया, डेसिमल हो होने से कोई फरक नहीं पता, तो अब हम इन नंबर को comparison कर लेते हैं, 200.06 and 20.006, तो देखे, 200 बढ़ा है ये 20 बढ़ा है, डेसिमल के इधर वाली संख्या चेक करेंगे पहले, 200 ये 20, तो 200 बढ़ा है, बढ़े की तरफ मुह खुला होता है, बी लिखेंगे, 41.3, 41.300, डेसिमल के बाद की संख्या के बाद आप कितने भी 0 लगा सकते हैं, तो मेन नंबर ये भी 41.3 ही है, 0 बाद में लगाने का कोई भी importance नहीं है, तो इस टू नंबर सार एकवल, सी पर देखेंगे, 73.409, 73.49, तो 40, 40 है, यानि कि यह 49 है, तो ये बढ़ा हो गया, ऐसे ये कर लेते हैं, 9.085, 9.080, तो 085, 080 से बढ़ा है, देट सोल बिटा, कीप उन लानिंग, स्टेपलेस्ट